आप भी जानते हैं कि भाजपा के अलावे और हमको कोई टुकड़ा टुकड़ा गैंग का लोग नहीं कहता है। हैं, जब भाजपा कहता है ना तो उसी का टुकड़ा टुकड़ा करेंगे। अपने बारे में सोचे। और इतना दुखी क्यों हो रही है कांग्रेस को लेकर के? कांग्रेस जितना कमज़ोर होगी उनके हिसाब से तो उनको खुश होना चाहिए ना। उसको इस खुशी में पूरे देश के सभी लोगों को पंद्रह पंद्रह लाख रुपया उसके खाते में पहुंचा देना चाहिए। आम के पेड़ के नीचे खड़ा होकर के ना खूब जोर जोर से माइक लगा के बोलें कि केला है केला है, तो आम केला हो जाएगा? नहीं होगा ना। जेएनयू एक संस्थान है और उस संस्थान में हमारे जैसे हजारों लोग आए और चले गए। वो संस्थान से मतलब हर तरह के लोग निकलते हैं। वो किसी एक विचारधारा की, एक संगठन की बपौती नहीं है। उसको सिंबलाइज किया गया है उस तरीके से। हम पूछते हैं कि जेएनयू अगर इतना ख़राब है इनकी नज़रों में जो गद्दी पे बैठे हुए हैं, तो दुद्दू को मिनिस्टर काहे जेएनयू से बनाए हैं? डपोर संख हैं क्या? खुद सरकार नहीं चला सकते हैं? जेएनयू वाला चाहिए। अभी जिस लड़की का वीडियो वायरल हो रहा था उधर अमेरिका में, वो जेएनयू से पढ़ी हुई है। अभी पैरा पैरा ओलंपिक हुआ है, उसमें से पदक लेकर के आया है जेएनयू। जेएनयू का पहचान सिर्फ हमसे नहीं है भाई, इनको मज़ा आता है। काहे भाई? तो ब्रांड चप चिपकाते हैं। आप भी जानते हैं कि भाजपा के अलावे और हमको कोई टुकड़ा टुकड़ा गैंग का लोग नहीं कहता है। हैं, जब भाजपा कहता है ना तो उसी का टुकड़ा टुकड़ा करेंगे। अपने बारे में सोचे। और इतना दुखी क्यों हो रही है कांग्रेस को लेकर के? कांग्रेस जितना कमज़ोर होगी उनके हिसाब से तो उनको खुश होना चाहिए ना। उसको इस खुशी में पूरे देश के सभी लोगों को पंद्रह पंद्रह लाख रुपया उसके खाते में पहुंचा देना चाहिए। ये कौन सा प्रेम है? एक पत्रकार चिल्ला रहा था, उसका इधर जो है नस फटने वाला था, ठीक है, क्या कह रहा था कि कैप्टन की, अरे भाई अब आपको कैप्टन की चिंता हो रही है, कैप्टन कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री थे तब आपको चिंता नहीं हो रही है। ये सब भोंडापन है और जनता को ना मूर्ख समझने की गलती लोग करते हैं। करें, जो इनको बिठाई है वही इनको लतियाएगी, ये आप देख लीजिएगा।